Hello friend, education job update YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। 2021 August की सबसे बड़ी भर्ती निकल के आ रहा है। सत्रह विभागों में इकतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस वैकेंसी हैं। आवेदन शुरू है, जल्द करें। योग्यता दसवीं बारहवीं। एसएससी ने पुलिस कांस्टेबल के पच्चीस हज़ार सात सौ कुछ रिक्त पदों के लिए मांगे ऑनलाइन आवेदन। जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने सुपरवाइजर के इकतीस पद पे आपको तेरह August 2021 के लिए यहाँ पे काफ़ी बड़ी अपडेट वैकेंसी निकल के आ रहा है। सभी विभागों में इस वैकेंसी का चर्चा किया जाएगा इस वीडियो में। तो खास करके अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको सारी सच्चाई समझ में आ जाएगा, किस किस विभाग में कितनी सीट हैं और कब से आवेदन शुरू होने वाला है। ये आपको मैं education job update YouTube channel के माध्यम से दिखा रहा हूं ताकि आपको सही और सच्चाई जानकारी मिलेगा। शैक्षणिक योग्यता भी उम्मीदवारों के लिए मान्यता प्राप्त संस्था से आपको यहाँ पे काफ़ी बड़ी अपडेट दे दिया गया है। कहा जा रहा है आयु सीमा सामान्य वर्ग के उम्मीदवार के लिए यहाँ पे आयु सीमा भी काफ़ी बड़ी अपडेट दिया गया है। लीगल ऑफिसर सहित पंद्रह रिक्त पदों के लिए यहाँ पे काफ़ी बड़ी अपडेट भी दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंजीनियर कांस्टेबल इंडिया लिमिटेड ने लीगल ऑफिसर टेस्टिकल के यहाँ पे बड़ी भर्ती दे दिया गया है। वेबसाइट भी यहाँ पे आप लोग को दे दिया चुका है और आवेदन करने के लिए जो इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके इसे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, प्रयोगशाला सहायक के रिक्त पदों के अवसर पर भी यहाँ पे काफ़ी बड़ी अपडेट के तौर पे दे दिया गया है। जैसे कि बताया गया है, प्रादेशिक सेना में ऑफिसर पदों के लिए करें ऑनलाइन आवेदन। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि हेड कांस्टेबल के एक सौ पंद्रह रिक्त पदों के लिए जल्द ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। यहाँ पे बताया जा रहा है लास्ट डेट 6 August 2021 के लिए यहाँ पे परमाणु खनिज एवं अन्य अनुसंधान निदेशालय के अंतर्गत 12 रिक्त पदों के लिए होगा। इच्छुक उम्मीदवार 6 August 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान यहाँ पे देखा जाए तो बीस हज़ार से पैंतीस हज़ार तक है। यहाँ पे बताया जा रहा है एसएससी ने पुलिस कांस्टेबल के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट के तौर पे दिया गया है। जूनियर असिस्टेंट सहित तीन सौ उनतीस पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पे आपको रिक्त निकाला गया है। पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर रिक्त पदों के लिए मांगे ऑनलाइन आवेदन, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है। उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो आयु सीमा, योग्यता, शुल्क कितना है वह एक सौ रुपये देना होगा, जबकि अतिरिक्त के लिए उम्मीदवारों के लिए आवेदन यहाँ पे छूट दी गई है। ऑनलाइन आवेदन के लिए इच्छुक उम्मीदवार इस वेबसाइट से जाके वह ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। योग्यता आपको उम्मीदवारों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है। 31 अगस्त 2021 के लिए लास्ट डेट है। आर्मी रिक्वायरमेंट रैली के लिए भर्ती मतलब अभ्यर्थी कर सकते हैं आवेदन। ये आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट है। इंडियन आर्मी विभिन्न विभागों में यहाँ पे आपको निकाला जा रहा है सर्वेक्षण। शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार की मान्यता प्राप्त बोर्ड से 45 फीसदी अंकों का साथ दसवीं रिक्त अक्सर 50 प्रतिशत के साथ आपको साइंस बारहवीं किया है। रिक्त जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप लोग जाएं और उम्र सीमा को भी आप लोग देख लें। तो आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ा बड़ा अपडेट यहाँ पे दिया जा रहा है। लास्ट डेट 19 अगस्त का यहाँ पे प्रादेशिका सेना में ऑफिसर पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तीसरा देखिए तो तीन हफ्ते के भीतर स्टेनोग्राफर क्लर्क सहित 18 रिक्त पदों के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सभी का शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे दिया गया है, फी भी दिया गया है उम्मीदवार के साथ साथ, उसके बाद आपको आयु सीमा भी दिया गया है, वेबसाइट भी यहाँ पे दिया गया है। सभी प्रकार के इसमें वैकेंसी की अपडेट दिया गया है। ऐसा कोई वैकेंसी नहीं है जो बिहार सरकार एवं अन्य सरकार एवं भारत राज्य सरकार के जो भी है सभी अपडेट को देना शुरू कर चुका है। यहाँ पे अतिरिक्त की जानकारी के लिए आप वेबसाइट पे भी आप यहाँ पे जा सकते हैं और वेबसाइट को क्लिक करके गूगल क्रोम में जाके आप इसे पूर्ण रूप से सर्च कर सकते हैं। तो स्टेनोग्राफर का जो क्लर्क 18 पदों के लिए है, तो शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे सारा कुछ दसवीं पास उत्तीर्ण एवं विस्तृत जानकारी अतिरिक्त वेबसाइट पे यहाँ पे आप लोग करें। और वेतनमान चयनित उम्मीदवारों के लिए अठारह हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार रुपये तक प्रति माह है। यहाँ पे कारा हेड कांस्टेबल के 115 रिक्त पदों के लिए जल्द ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। ये आप लोगों के लिए बड़ी से बड़ी खबर और नई से नई खबर है, जैसे कि योग्यता, शैक्षणिक योग्यता, आयु सीमा, आवेदन करें ऑनलाइन, ये सारे शैक्षणिक योग्यता के अंतर्गत यहाँ पे आप लोग को बड़ी अपडेट के तौर पे दिया जा रहा है। ये हमेशा अपडेट रहेगा आप लोगों के बीच। आयु सीमा मान्यता प्राप्त उम्मीदवारों के लिए आयु सीमा 30 साल अभ्यर्थी की होनी चाहिए, जबकि अग्रिम वर्ग के लिए उम्मीदवारों की जो रिक्तियां हैं वह भी यहाँ पे आवेदन शुल्क यहाँ पे एक सौ रुपया किसी विभाग में ऑनलाइन आवेदन करने से यहाँ पे मिल रहा है। लास्ट डेट 27 अगस्त का यहाँ पे बताया जा रहा है। राजस्थान आरएसएस ने उन्नीस नौ सौ अट्ठासी पदों के लिए मांगे हैं आवेदन और यहाँ पे बताया जा रहा है लास्ट डेट 31 अगस्त का भी यहाँ पे हर एक प्रकार की अपडेट यहाँ पे दे दिया गया है कि अगले अगस्त माह में हमको कौन सा वैकेंसी कब और कैसे शुरुआत करना है। I S S ने आप लोगों के लिए भी काफ़ी बड़ी अपडेट के तौर पे इस वैकेंसी को दे दिया गया है। जैसे कि 27 अगस्त का राजस्थान के लिए यहाँ पे दे दिया गया है। उसके बाद I S S I S M Dhanbad में तिहत्तर के लिए यहाँ पे अपडेट दिया गया है। जैसे कि शैक्षणिक योग्यता भी यहाँ पे दे दिया गया है। उसके बाद आवेदन शुल्क के हिसाब से काफ़ी बड़ी अपडेट भी यहाँ पे दे दिया गया है। तो मैं हमेशा नई से नई जानकारी, नई से नई वैकेंसी लेके आता हूँ ताकि आपको भी इस वैकेंसी का पूरा डिटेल और कोई भी परेशानी न होना चाहिए। इसे समझने में सभी का अपडेट आप लोग को मिलता रहेगा और आता रहेगा। जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है, जूनियर असिस्टेंट सहित तीन सौ उनतीस पदों के लिए 6 सितंबर तक करें आवेदन। इस आवेदन में क्या-क्या प्रक्रिया होना चाहिए ये भी आप लोग जान लें। हमेशा आप लोग भी तैयार रहते हैं। बिहार सरकार एवं भारत सरकार एवं अन्य राज्य से संबंधित नई वैकेंसी एवं जानकारी के लिए आप लोग ज़रूर देखें। कहा जा रहा है रिसर्च एसोसिएट सहित अन्य उन्नीस पदों पर आवेदन का मौका है। आप लोगों के लिए बड़ी सुनहरा अवसर दिया जा रहा है, तो आप लोग इस पद को छोड़े नहीं और ज़रूर से ज़रूर आप लोग आवेदन करें। लास्ट डेट 6 अगस्त 2021 का डिप्टी सेक्शन ऑफिसर के लिए तिरसठ पदों के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हर एक ऐसा अगस्त का ऐसा कोई दिन नहीं, कोई डेट नहीं जिस डेट में सभी न सभी प्रकार का वैकेंसी का चर्चा यहाँ पे किया जा चुका है। तो आप लोग ज़रूर देखेंगे। लास्ट डेट 9 अगस्त तक में यहाँ पे कहा जा रहा है लिपिक सहायक का भी यहाँ पे वैकेंसी दिया जा रहा है। 16 पदों के लिए आवेदन होगा और गुजरात हाई कोर्ट में लीगल असिस्टेंट बनेंगे, ये काफ़ी आप लोग को है। उसके बाद बताया जा रहा है काफ़ी बड़ी बड़ी अपडेट यहाँ पे वैकेंसी के तौर पे है, जिसकी सारी सच्चाई जानकारी आप लोगों को मिलेगा आज। तो यहाँ पे बताया जा रहा है सहित कई अन्य वैकेंसियाँ भी यहाँ पे अपडेट है, जिसकी आप लोग को देख रेख करना पड़ेगा। सहित बताया जा रहा है कि सहित तीन हज़ार छः सौ छत्तीस पदों के लिए यहाँ पे आवेदन है। तो गुजरात हाई कोर्ट के लिए आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट के तौर पे इसकी दिया जा रहा है। और यहाँ पे बताया जा रहा है सहित छत्तीस सौ चौरानवे पदों के लिए होगी बहाली। उम्मीदवार के लिए यहाँ पे फटाफट आप लोग इस चीज़ को देखें। जैसे कि आपको पता है कैसे करें ऑनलाइन। इच्छुक उम्मीदवार इस ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप कर सकते हैं आवेदन। आयु सीमा एन सी पी टी के अंतर्गत यहाँ पे भी आप लोग को निकाला जा चुका है और स्टाफ नर्स का भी यहाँ पे आप लोग को वैकेंसी निकाला गया, जैसे स्टाफ नर्स सहित छत्तीस सौ चौरानवे पदों के लिए होगी बहाली। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने स्टाफ नर्स एक दिसंबर ग्रेड टू के छत्तीस सौ चौरानवे रिक्त पदों के लिए भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इन पदों पर काम करने के लिए इच्छुक तथा दस उम्मीदवार 16 अगस्त 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कैसे करेंगे आवेदन, इसका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है, इस लिंक पे आप लोग आवेदन करेंगे। उम्मीदवार के लिए मान्यता प्राप्त संस्था से साइंस के लिए डिग्री होना अनिवार्य है। यहाँ पे सारे अपडेट दे चुका है, तो आपके लिए काफ़ी लगभग 16 जो होता है दिसंबर से लेकर आपको अगस्त तक का सारे अपडेट वैकेंसी यहाँ पे दे दिया जा चुका है। तो ऐसा कोई वैकेंसी नहीं है कि अगस्त में डील नहीं हुआ है, सारे वैकेंसी को अगस्त के प्रत्येक डेट में डील कर दिया गया है। किस डेट में किसको कब और कैसे क्या करना है, तो जो भी वैकेंसियाँ अपडेट होता है अब सभी डेट वाइज वैकेंसियाँ अपडेट रहेगा, ताकि आपको भी कोई भी परेशानी नहीं होगा और उस इच्छुक डेट के अंतर्गत आप उसमें जा सकते हैं और आप अपना योगदान कर सकते हैं। तो आप लोग अपडेट रहे, पेपर के माध्यम से हो चाहे ऑफिशियल जानकारी के माध्यम से हो, हमेशा नई से नई वैकेंसी की शुरुआत होती रहेगी। अब तो हमेशा आप लोगों के लिए मैं सहयोग लाता रहूँगा और नई से नई जो जानकारी होता है वैकेंसी का बिहार एवं अन्य राज्य से संबंधित हमेशा देने का प्रयास करूंगा। तो आगे आप लोग काफ़ी बड़ी अपडेट देखेंगे, जो पुलिस के अंतर्गत भी वैकेंसियां यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है मैनेजमेंट ट्रेनिंग सहित तेरह पदों पर होगी नियुक्ति, जो आप लोग के लिए किस तरह से आवेदन करना होगा। 150 पदों पर होगी नियुक्ति, जैसे कि आप सभी देख चुके हैं। शैक्षणिक योग्यता आपको दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास छात्रों के लिए यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन जमा करना पड़ेगा। और यहाँ पे फी आपको बात है, जैसे कि यहाँ पे कितना आवेदन शुल्क है तो पाँच सौ रुपया है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग सहित डेढ़ सौ पदों के लिए जो नियुक्तियाँ होगी उसमें। उसके बाद यहाँ पे जुलाई 2021 तक जो ऑनलाइन आवेदन था उस डेट को बढ़ा के कर दिया गया है। आपको 15 दिसंबर तक इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जो कि पेपर के माध्यम से आप लोग को सूचना मिल ही जाएगा। जो नया डेट प्रोवाइड होगा आप लोगों के लिए डायरेक्ट बनने का मिल रहा अवसर। तो जो भी वैकेंसियां हैं इसमें सभी को आप लोगों के लिए सुनहरा अवसर है। जैसे डायरेक्ट भर्ती आपका आरबी का होने वाला है, कई अन्य पद हैं जो जिसका डायरेक्ट सिलेक्शन होगा मार्क विशेष लेवल पे। तो इससे पहले भी आप लोग देखें, नैनीताल बैंक लिमिटेड ने मैनेजमेंट ट्रेनिंग और कलर के डेढ़ सौ पदों पर भी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर काम करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार 31 जुलाई 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। किसी अन्य मोड से आवेदन पत्र भेजने पर उसे बैंक की तरफ से निष्कर्ष कर दिया जाएगा। ये ऑनलाइन आवेदन भी आप लोग को करना पड़ेगा, चाहे न कि आप लोग को पोस्ट ऑफिस माध्यम से नहीं, स्पीड पोस्ट के माध्यम से सारे प्रक्रिया यहाँ पे ऑनलाइन होने वाला है।
प्रिंसिपल साइंटिस्ट व अन्य पदों के लिए यहाँ पे आपको 27 अगस्त 2021 के लिए यहाँ पे आपको आवेदन करना होगा, जिसमें 11 रिक्त पदों के लिए भी ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है। इच्छुक उम्मीदवार से काफ़ी उम्मीदें हैं और एवं हर एक जगह से यहाँ पे वैकेंसी की डिटेल आ चुका है, किस विभाग में, किस राज्य में कितना वैकेंसियाँ हैं, कौन सा विभाग से, तो सहित आप लोग देख ही चुके हैं। जो स्टाफ नर्स का छत्तीस सौ चौरानवे वैकेंसियाँ हैं, सब इंस्पेक्टर और सजेस्ट के 330 पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। शैक्षणिक योग्यता भी आप यहाँ पे देख ही चुके हैं। आयु सीमा आपको बताया जा रहा है 20 से 27 साल होनी चाहिए। उसके बाद कैसे आवेदन होगा उसका लिंक भी यहाँ पे दिया गया है। फी आपको दो सौ सत्तर रुपये आपको देना होगा, जबकि आरक्षित वर्ग शुल्क में, शुल्क में छूट दी जाएगी। पदों की जहाँ तक बात करें तो सब इंस्पेक्टर का एक सौ इक्यासी पद और सब इंस्पेक्टर एक सत्रह पोस्ट, कुल मिला के आपको यहाँ पे 330 पोस्ट दे दिया गया है। प्रोजेक्ट मैनेजर, प्रोजेक्ट इंजीनियर के सड़सठ पदों पर आवेदन का 27 जुलाई तक मिल रहा मौका, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी मौका है। हर एक जगह हर एक राज्य के यहाँ पे दिया गया है। और प्रोजेक्ट असिस्टेंट सहित अन्य पंद्रह पचहत्तर पदों पे आवेदन यहाँ पे आप लोग के लिए मांगा गया है। असिस्टेंट और मैनेजर सहित अन्य पदों पर भी आवेदन का मौका दिया गया है। पंद्रह जो आपको छत्तीस रिक्त पदों के लिए आपको यहाँ पे पंद्रह अगस्त 2021 तक आप इसे आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट डेट जो 28 जुलाई था, बीआईटी में फैकल्टी रिक्त पदों के लिए यहाँ पे आप लोग को आवेदन मांगा जा चुका है, जो कि आप लोग देख ही चुके हैं इसको पूर्ण रूप से। तो बिहार एवं भारत सरकार के सभी दिशा निर्देश के अनुसार सभी राज्यों के लिए यहाँ पे निकाला गया वैकेंसी है। किस राज्य में कब और कैसे किया जाएगा वैकेंसी की शुरुआत, उसकी प्लानिंग अब पहले ही बन चुका है। ऋषिकेश के फाइनेंस एडवाइज़र सहित 25 पदों पर रिक्त मांगा गया है। उसके बाद आपको सारा प्रक्रिया वेतनमान यहाँ पे देखा जाए तो 10 से लेकर आपको तेरह हज़ार तक इसमें दिया जाएगा। और लास्ट डेट 30 जुलाई तक में कॉन्स्टेलेट सहित अन्य पदों पे होगा। और कंसुलेट से 318 रिक्त पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाला जा चुका है, जो कि आपको बिहार से संबंधित है। तो सभी भारत राज्य के द्वारा आपको यहाँ पे निकाला जा रहा है वैकेंसियाँ, यहाँ पे बताया जा रहा है सुनहरा अवसर आप लोगों के लिए है। वेतन में पैंतीस हज़ार से लेकर पैंतालीस हज़ार रुपये तक है। चयन प्रक्रिया भी यहाँ पे है। आवेदन शुल्क आपको इसमें कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगता है, जिसमें आप लोग के लिए आवेदन शुल्क काफ़ी छूट दिया गया है। तो फिलहाल आप लोग अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल।